बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी दोहरे चरित्र के व्यक्ति हैं। अपनी राजनीति और अपनी कुर्सी को बचाने के लिए वे किसी भी हद तक जा सकते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बिहार की। नया बिहार न्यूज़ में आपका स्वागत है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी लगातार कहते हैं कि मैं किसी को बचाता नहीं, मैं किसी को बचाता नहीं, लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने अपने मंत्रिमंडल में सत्रह दागी मंत्रियों को शामिल किया हुआ है। वर्तमान में जो कानून मंत्री बने हैं बिहार सरकार में कार्तिक सिंह, वो अपहरण के मामले में फरार चल रहे हैं। सोलह अगस्त को वो जब मंत्रिमंडल का शपथ ले रहे थे तो उन्हें कोर्ट में हाजिर होना था, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी एक तरफ कहते हैं कि मैं किसी को बचाता नहीं, मैं किसी को फंसाता नहीं, दूसरी तरफ अपने कुर्सी के लालच में अपराधी प्रवृत्ति के लोगों को अपने मंत्रिमंडल में शामिल करके रखे हुए हैं। दो हज़ार पंद्रह में जब नीतीश कुमार जी राजद के साथ गठबंधन किए थे, उस वक्त तेजस्वी यादव के ऊपर रेलवे में घोटाले का आरोप लगा और उन्होंने अविलंब गठबंधन तोड़ते हुए भाजपा से पुनः गठबंधन कर लिया। फिर दो हज़ार बाईस में भाजपा से गठबंधन तोड़कर वो पुनः राजद की गोद में जाकर बैठे हैं, जबकि राजद के उप मुख्यमंत्री श्री तेजस्वी यादव जी भ्रष्टाचार के कई मामलों में आरोपी हैं। सीबीआई के द्वारा उनको चार्जशीटेड किया गया है, कभी भी उनकी गिरफ्तारी हो सकती है। फिर भी वो कुर्सी के लालच में अपने ही वसूल को ताक पर रखकर, अपने ही बनाए हुए नियम कानून को ताक पर रख के नीतीश कुमार जी कुर्सी के लालच में राजद के साथ गठबंधन करके बिहार में सरकार चला रहे हैं। जंगल राज की वापसी की का डर है लोगों के अंदर, क्योंकि राजद के लोग जिस प्रकार से तांडव करते हैं उससे जनता में भय का माहौल बना हुआ है। नीतीश कुमार जी के ऊपर जनादास जनादेश के अपमान का आरोप है। दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में वो भाजपा के साथ चुनाव लड़े और भाजपा के साथ चुनाव लड़के उन्हें मात्र तैंतालीस सीट आई और भाजपा को चौहत्तर सीट आई थी। फिर भी भाजपा ने बड़ा दिल दिखाते हुए उन्हें मुख्यमंत्री की कुर्सी दिया, कहा कि बिहार आप ही चलाइए, आप ही बिहार में सुशासन की सरकार ला सकते हैं। लेकिन नीतीश कुमार जी ने जनता का जो जनादेश था, जनता का जनादेश का जनादेश भाजपा और जदयू की सरकार का था, लेकिन नीतीश कुमार जी अपने कुर्सी के लालच में आज भाजपा के साथ गठबंधन तोड़ के वैसे व्यक्ति के साथ गठबंधन करके आज कुर्सी पे बने हुए हैं जिसके खिलाफ ही उनकी राजनीति है। दो हज़ार पाँच में बिहार में जंगल राज की बात करके नीतीश कुमार जी सत्ता में आए थे और लगातार अपनी राजनीति को उन्होंने लालू के विरोध में ही कायम रखा है। फिर भी आज कुर्सी के लिए वो लालू के साथ गठबंधन करके बैठे हुए हैं। इससे साफ जाहिर है कि नीतीश कुमार का चरित्र दोहरा है। कुर्सी के लिए उनके वो अपने ईमान धर्म को बेच सकते हैं। जी हाँ, नया बिहार न्यूज़ इस बात की पुष्टि कर रहा है कि कार्तिक सिंह के ऊपर आपराधिक मामले हैं और बगैर किसी जांच पड़ताल के कुर्सी के लालच में नीतीश कुमार जी ने कार्तिक सिंह जैसे अपराधियों को मंत्रिमंडल में शामिल किया है। इसके अलावा बिहार में जो शिक्षा मंत्री बने हैं चंद्रशेखर जी, उनके ऊपर भी आपराधिक मामले हैं, कई मामले हैं। इसकी अगर जांच पड़ताल की जाए तो नीतीश कुमार का पूरा मंत्रिमंडल भ्रष्टाचारियों से भरा हुआ है, लेकिन नीतीश कुमार जी को इसकी कोई परवाह नहीं है। उन्हें सिर्फ कुर्सी चाहिए और कुर्सी के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। नया बिहार न्यूज़ से मैं अमित विक्रम, मुजफ्फरपुर।